बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम लोग external ear की डेवलपमेंट को देखेंगे। Internal ear and middle ear की डेवलपमेंट को हम ऑलरेडी देख चुके हैं और ईयर की डेवलपमेंट में हमारी आज की लास्ट वीडियो होगी, ठीक है? पहले हम लोग देख लेते हैं कि external ear में हमारे पास कौन कौन से पार्ट्स आ जाते हैं, ठीक है? हमारे पास सबसे पहले आ जाता है एक्सटर्नल एकॉस्टिक मिएटस, ठीक है? ये क्या होता है? ये हमारे पास जो है ना, हमारा जो एक्सटर्नली बाहर की तरफ हमारा जो पीना वाला पोर्शन है, अंदर की तरफ जो है हमारे पास एक पैसेज भी होता है जो कि हमारे पास एक्सटेंड करता है टिल टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, ठीक है? यहाँ पे एक मेम्ब्रेन होती है टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, ठीक है? वहाँ तक का पैसेज वे जो यहाँ तक ये सारा है, this is the external acoustic meatus, ठीक है? उसके बाद जो हमारे पास external ear में चीज़ आ जाती है वो हमारे पास ये टिम्पैनिक मेम्ब्रेन आ जाती है। उसके बाद जो हम लोग देखेंगे, हम देखेंगे कि ऑरिकल जो है वो कैसे डेवलप होता है, and then in the last हम लोग देखेंगे कि हमारे पास जो यहाँ पे लोब्यूल, यहाँ पे जो हमारे पास थिक सा पोर्शन होता है, ये लोब्यूल कैसे डेवलप होता है, ठीक है? अब इन सब की डेवलपमेंट को हम लोग वन बाय वन देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि जो हमारे पास एक्सटर्नल एकॉस्टिक मिएटस है वो कैसे डेवलप होता है। अच्छा, तो हमारे पास जो एक्सटर्नल एकॉस्टिक मिएटस है वो कहाँ से डेवलप होता है? वो हमारे पास डेवलप होता है from the first pharyngeal groove से, ठीक है? यहाँ पे आप लोग फर्स्ट डायग्राम में देखें, अंदर की तरफ जो आपको इन्वेजिनेशन या जो आपको ग्रूव नजर आ रही है, that is basically called first pharyngeal groove, ठीक है? ये आपके पास फर्स्ट फेरिंजियल ग्रूव है। इस ग्रूव से हमारे पास जो है क्या चीज़ बनेगी? हमारे पास बनेगा एक्सटर्नल एकॉस्टिक मिएटस, ठीक है? अब यहाँ पे आप इस वाली डायग्राम पे आ जाएं। अब इस डायग्राम में आप देख सकते हो कि हमारे पास एक्सटर्नल एकॉस्टिक मिएटस की डेवलपमेंट स्टार्ट हो गई है, ठीक है? अब यहाँ पे आपको कनाल की फॉर्मेशन नजर आ गई है। अब क्या होता है, इस ग्रूव से नीचे, इससे बॉटम में हमारे पास जो है कुछ एक्टोडर्मल सेल्स होते हैं जो कि हमारे पास प्रोलिफरेट करते हैं और एक हमारे पास एक एपिथेलियल प्लेट बना देते हैं यहाँ पे, ठीक है? ये सारी हमारे पास एक एपिथेलियल प्लेट बन जाती है। इसको हम लोग नाम देते हैं मिएटल मिएटल प्लग का, ठीक है? अब इस मीटल प्लग के अंदर हमारे पास आगे जाके क्या होगा, इसका जो इसके अंदर जितने भी सेंट्रल सेल्स मौजूद हैं उनकी डीजनरेशन हो जाएगी और हमारे पास जो है ना एक कैविटी बन जाएगी और हमारे पास जो है एक्सटर्नल एकॉस्टिक मीटर जो है प्रॉपर डेवलप हो जाएगा, ठीक है? बर्थ की कंडीशन में क्या होता है, जब बर्थ होती है तब एक्सटर्नल एकॉस्टिक मीटर इतना वेल डेवलप्ड नहीं होता और by the years of nine, ठीक है, जब बच्चा नौ साल का हो जाता है तब आप कह सकते हो कि एक्सटर्नल एकॉस्टिक मीटर जो है ना अपनी एडल्ट लेंथ पे पहुंच चुका है, ठीक है? तो जो फर्स्ट स्ट्रक्चर था हमारे पास एक्सटर्नल एकॉस्टिक मीटर्स वो डन हो गया। अब हम लोग देखते हैं कि हमारे पास जो टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है वो कहाँ से डेवलप होता है। अगर मैं आपको टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के आउटर पार्ट की बात बताऊं, चूँकि मेनली हमारे पास आउटर पोर्शन ही इन्वॉल्व होता है ना external ear के अंदर, इंटरनल जो उसका पोर्शन होता है वो तो मिडिल ईयर में चला जाता है, तो जो उसका आउटर पोर्शन है वो बेसिकली डेवलप होता है इस फर्स्ट फेरिंजियल मेम्ब्रेन से, ठीक है? जो आपको ब्लू पोर्शन नजर आ रहा है, this is the first pharyngeal membrane जो कि सेपरेट करी है फर्स्ट फेरिंजियल पाउच को फर्स्ट फेरिंजियल ग्रूव से, ठीक है? ये फर्स्ट फेरिंजियल मेम्ब्रेन जो है हमारी टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के आउटर पार्ट को बनाती है, ठीक है? अब टिम्पैनिक मेम्ब्रेन को कौन सी चीज़ें बनाती हैं, वो बेसिकली हमारे पास तीन सोर्सेज हैं, वो मैं आपको बताती हूँ। अच्छा, अब जो हमारे पास टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है, मैंने आपको बोला कि वहाँ उसके जो है ना हमारे पास तीन सोर्सेज होते हैं। अब हम देखते हैं वो तीन कौन कौन से सोर्सेज हैं। एक तो हमारे पास उसमें आ जाता है जी एक्टोडर्म, ठीक है, पहला सोर्स आ जाता है, दूसरा सोर्स आ जाता है जी हमारे पास एंडोडर्म और जो तीसरा सोर्स है वो हमारे पास आ जाता है हमारे पास मीजनकाइम ठीक है? अब हम देखते हैं कि ये कहाँ कहाँ से ये सारी चीज़ें आती हैं। जो एक्टोडर्म आता है जिसने टिम्पेनिक मेम्ब्रेन को बनाना है, वो एक्टोडर्म हमारे पास आता है जी फ़र्स्ट फेरिंजियल ग्रूव से, ठीक है? कहाँ से आता है हमारे पास? आता है जी फ़र्स्ट फेरिंजियल ग्रूव से। जबकि जो हमारे पास एंडोडर्म आता है, वो आता है फ्रॉम the ट्यूबोटिम्पेनिक रिसेस से, ठीक है? आपको याद होगा मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में मतलब बताया था जिसमें हम लोगों ने टिम्पेनिक कैविटी वगैरह की प्रोडक्शन मतलब उसकी हमने चीज़ें बनाई थी। तो उसी ट्यूबोटिम्पेनिक रिसेस से हमारे पास जो एंडोडर्म आता है, वो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन भी बनाता है, ठीक है? उसके बाद हमारे पास मीजनकाइम आ जाता है, जो मीजनकाइम हमारे पास आता है, वो आता है जी first and second pharyngeal arches से, दोनों से आता है, ठीक है? First and second pharyngeal arches से आता है। तो ये तीन सोर्सेज बहुत इंपॉर्टेंट आप याद के लिए याद कर लीजिएगा, क्योंकि एस में भी पूछ सकते हैं, आपसे एम में भी पूछ सकते हैं। इन तीनों जगहों से हमारे पास चीज़ें आती हैं, सेल्स आते हैं और हमारे पास टिम्पेनिक मेम्ब्रेन जो है वो कम्प्लीटली बन जाता है। तो हम लोगों ने एक्सटर्नल एकॉस्टिक मेटस बना लिया, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन बन गई। अब हम लोग बात करते हैं हमने ऑरिकल या फिर पिन्ना की, जो कि हमारे ईयर का एक्सटर्नल पार्ट है, जो कि बाहर की तरफ़ लाई कर रहा होता है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ऑरिकल बनता कैसे है। अब जो हमारे पास ये ऑरिकल होता है, ये बेसिकली जो है हमारे पास बन रहा होता है, बहुत सिंपल सी इसकी भी डेवलपमेंट है। सिंपली इसने भी कहाँ से बनना है, ऑरिकुलर हिलॉक से बनना है, ठीक है। और ये ऑरिकुलर हिलॉक्स जो हैं ये कहाँ से बनते हैं, ये जो है हमारे पास बनते हैं from the first and second pharyngeal arches से, ठीक है। कहाँ से बनते हैं ये हमारे पास, first and second pharyngeal arches से, ठीक है। तो ये सिंपल सी डेवलपमेंट है हमारे ऑरिकल की भी। अच्छा, अब जो हमारे पास आपने याद रखना है, जैसे जैसे ऑरिकल की ग्रोथ होती जाती है ना, तो जो फर्स्ट आर्च है ना वो अपनी कंट्रीब्यूशन को कम करता जाता है, ठीक है। जैसे जैसे ग्रोथ होती है इसकी कंट्रीब्यूशन कम होती चली जाती है। और बुक में एक और इंपॉर्टेंट जो चीज़ हमसे हमें ऑरिकल से रिलेटेड उन्होंने बताई है, वो उन्होंने बताई है कि ऑरिकल का वो पार्ट जो कि फर्स्ट फेरिंजियल आर्च से डेवलप होगा उसकी नर्व सप्लाई क्या है हमारे पास अलग होगी, और वो पार्ट जो कि सेकंड फेरिंजियल आर्च से डेवलप होगा उसकी नर्व सप्लाई अलग होगी। अब वो वाला पार्ट जो कि फर्स्ट फेरिंजियल आर्च से डेवलप हुआ है उसको कहाँ से सप्लाई आएगी, उसको फिफ्थ क्रेनियल नर्व से सप्लाई आएगी, which is the trigeminal nerve. Particularly अगर मैं आपको बताऊं तो उसकी मैंडिबुलर ब्रांच से सप्लाई आएगी, ठीक है। है तो सर ग्रॉस की कहानी, लेकिन एमसीक्यू में आपसे पूछा जा सकता है। जो फर्स्ट फेरिंजियल आर्च है उसको कहाँ से सप्लाई आई, ट्राइजेमिनल नर्व से, उसके मैंडिबुलर ब्रांच से, ठीक है। और जो हमारे पास सेकंड फेरिंजियल आर्च है उसको सप्लाई कहाँ से आती है, उसको सप्लाई आती है हमारे पास सर्वाइकल प्लेक्सस से, ठीक है। और सर्वाइकल प्लेक्सस की कौन सी ब्रांचेस से हमारे पास आती है जी, उसको लेजर ऑक्सीपिटल ब्रांच से and great greater auricular nerve से, ठीक है, ग्रेटर ऑरिकुलर नर्व से सप्लाई आती है। तो ये बातें जो है एमसीक्यू के हवाले से इंपॉर्टेंट, तो आप प्लीज़ याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये हम लोगों ने जो है ना ऑरिकल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ें देख ली। एक और बात आप याद रखिएगा कि जो हमारे पास सेकंड फेरिंजियल आर्च वाला कंपोनेंट होता है ना ऑरिकल का, उसको जो है कुछ हमारे पास फेशियल नर्व से भी सप्लाई आती है, यानी कि सेवन्थ क्रेनियल नर्व से भी सप्लाई आ जाती है, ठीक है। तो ये हमारे पास जो है ऑरिकल की डेवलपमेंट होगी। अब लॉब्यूल की हम लोग बात करते हैं। जो हमारे पास लॉब्यूल होता है इसकी एज सच कोई इतनी खास बात नहीं है, बस आपने याद रखना है कि हमारे ऑरिकल का वो पार्ट है जो सबसे लास्ट पर डेवलप होगा, ठीक है। और उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि स्टार्टिंग में जो है ना ये आपके नेक के बेस पे होती है, ठीक है।
अब जैसे जैसे आपका मैंडिबल ग्रो करते जाता है तो ये आहिस्ता आहिस्ता ऊपर चला जाता है और आपके हेड के साइड्स पे चला जाता है अपनी नॉर्मल पोजीशन पे, ठीक है। तो ये हमारे पास जो थी ना सारी डेवलपमेंट होगी external ear की भी। आई होप सो कि आप सबको समझ आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, थैंक यू सो मच।